दरअसल करीब 20 महीने बाद जस्टिस रंजना प्रकाश देसाई की अगुवाई वाली ucc कमेटी ने cm pushkar singh dhami को ucc का मसौदा सौंप दिया। इस मसौदे में 400 से अधिक धाराएं शामिल हैं। प्रदेश के जनजाति पर ये कानून लागू नहीं होगा। वहीं इसके जरिए लड़कियों को भी लड़कों के बराबर विरासत का अधिकार मिलेगा। साथ ही जहां बहु विवाह पूरी तरह से बैन होगा, वहीं सभी धर्म जातियों में विवाह की उम्र कम से कम 18 साल रहेगी। इसके साथ ही लिव इन रिलेशनशिप के लिए डिक्लेरेशन जरूरी होगा। यही नहीं, अपने माता पिता को भी इसकी जानकारी देनी होगी। साथ ही पुलिस के पास पंजीकरण भी कराना होगा। ucc के तहत अब लोगों को शादी के बाद रजिस्ट्रेशन अनिवार्य होगा।
उत्तराखंड में जो ucc की एक्सपर्ट कमेटी है उसने तकरीबन 400 सेक्शन इस पूरी ड्राफ्ट कमेटी में बना, इस ड्राफ्ट रिपोर्ट में बनाए, 400 सेक्शन इसमें शामिल किए गए हैं और इसमें प्रदेश की तकरीबन 4% जनजाति को मुक्त रख दिया गया है, उस पर यह कानून लागू नहीं होगा। इसके अलावा एक्सपर्ट कमेटी ने जो 4% जनजाति को मुक्त रखने का फैसला लिया है उसका भी प्रोविजन किया है। उसके अलावा बहुत ही महत्वपूर्ण बिंदु विवाह से संबंधित है, यानी विवाह में सभी धर्म और जातियों के विवाह में जो विवाह की जो आयु होती है वो 18 वर्ष की गई है। और यहाँ ये भी बात ध्यान देने वाली है कि 18 वर्ष पहले से ही है, लेकिन दूसरे संप्रदायों में 18 वर्ष की कोई बाध्यता नहीं थी। यानी अब मुस्लिम या सिख या ईसाई जो भी शादी करेंगे वो 18 वर्ष से कम नहीं कर पाएंगे। इसके अलावा जो विवाह का पंजीकरण अनिवार्य होगा, लेकिन उसको विस्तारित किया गया है कि आप केवल आपको कोर्ट में जाने की, सब रजिस्ट्रार के यहाँ जाने की जरूरत नहीं है, आप अपनी लोकल बॉडी में भी जाकर विवाह का रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। और डिवोर्स के लिए भी एक अलग से व्यवस्था की गई है। डिवोर्स किसी भी तरह से इलेक्ट्रॉनिक एविडेंस के माध्यम से नहीं होगा, बातचीत से नहीं होगा, डिवोर्स वही मान्य होगा जो कोर्ट में होगा। और इसी के साथ ही पुनर्विवाह के लिए जिस तरह की शर्तें अन्य धर्मों में थी, जैसे मुस्लिम धर्म में थी, इद्दत और हलाला ऐसे प्रावधान थे, तो पुनर्विवाह के लिए किसी भी तरह की शर्त को प्रतिबंधित कर दिया गया है। यानी अब हलाला जैसे जो प्रथाएं बहुत पुराने समय से मुस्लिम संप्रदाय में चल रही थी, वो भी इस कानून के लागू होने के बाद खत्म हो जाएगी।
वहीं इस खास मौके पर cm dhami ने कहा कि प्रदेश में शुभ दिन आ गया है।
और जो हमने वायदा किया था उस वायदे को आगे बढ़ाया सरकार गठन के बाद, और 5 सदस्यीय कमेटी बनी। इसका पहला ऐसा काम है समान नागरिक संहिता का जिसके लिए इतनी बड़ी संख्या में, ये पहला उदाहरण है कि 10% लोगों ने प्रदेश के अंदर अपनी राय इस पर रखी है और उनकी राय के आधार पर हम आगे बढ़े हैं। समिति ने अभी तक 72 बैठकें पूरी की हैं और आज उन्होंने हमको अपनी रिपोर्ट दे दी है। ये ड्राफ्ट जिसकी लंबे समय से सभी लोगों को प्रतीक्षा थी, आप सब भी लगातार पूछते रहते थे कि कब समिति ड्राफ्ट देने वाली है, तो वो शुभ दिन आ गया।
उधर शनिवार को होने वाली धामी कैबिनेट की बैठक में इस बिल को मंजूरी मिल सकती है और फिर इसके बाद इसे विधानसभा में रखा जाएगा।
हम ये ड्राफ्ट आज लाकर उसकी समस्त जो औपचारिकताएं हैं पूरी करेंगे। इसके बाद इसका जो <clears throat> विधिक रूप से जो परीक्षण है वो परीक्षण भी होगा, इसका अध्ययन करेंगे और चर्चा करने के बाद, परीक्षण करने के बाद विधानसभा का जो हमने विशेष सत्र, जो ये विशेष सत्र आ रहा है, इस सत्र में इसको रखेंगे और जो कानून बनना है, एक्ट बनना है, विधेयक बनना है, उस दिशा में हम आगे बढ़ेंगे।
फिलहाल अब ये माना जा रहा है कि 6 फरवरी को विधानसभा से इस बिल को मंजूरी मिलने के बाद उत्तराखंड ucc लागू करने वाला पहला प्रदेश बन जाएगा।
को सौंप दी है और तकरीबन 2.25 लाख से ज्यादा सुझाव मिले हैं। पिछले 2 साल में जन सुनवाई हुई है, ऑफलाइन ऑनलाइन तमाम तरह के सुझाव मिले हैं। ड्राफ्ट को कैबिनेट में रख दिया जाएगा और उसके बाद जो विशेष सत्र 5 तारीख से शुरू हो रहा है तो 6 तारीख को।